हेलो फ्रेंड्स, आज हम नाइन्थ क्लास की बुक बीहाइव के chapter eight reach for the top के पार्ट वन SANTOSH YADAV के MCQs करेंगे। अगर आपको इस चैप्टर की फुल एक्सप्लेनेशन देखनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप इसकी पूरी डिटेल देख सकते हैं। आइए करते हैं इस चैप्टर के MCQs। SANTOSH YADAV was born in dash district. SANTOSH YADAV का जन्म जिस डिस्ट्रिक्ट में हुआ, जिस जिले में हुआ, उसका नाम बताना है। आपके पास ऑप्शन है अंबाला, करनाल, रेवाड़ी या पानीपत। तो SANTOSH YADAV was born in Rewari district. Rewari district में इसका जन्म हुआ था, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लिया है इसके स्टेट से related. SANTOSH YADAV was born in dash state. किस स्टेट में इसका जन्म हुआ ये पूछा, तो इसका जन्म बताना है आपने, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब या गुजरात। तो रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट कहाँ है? वह हरियाणा में है। So SANTOSH YADAV was born in Haryana state. State आ जाए तो हरियाणा लिखना है, डिस्ट्रिक्ट आ जाए तो रेवाड़ी लिखना है। How many brothers did Santosh have? Santosh से कितने भाई थे ये बताना है, फोर, फाइव, सिक्स या सेवन। तो संतोष के यादव के पाँच ब्रदर थे, फाइव ब्रदर्स थे और छठे नंबर पे संतोष थी, सबसे छोटी SANTOSH YADAV थी। In which village SANTOSH YADAV was born? पहले डिस्ट्रिक्ट पूछा था, स्टेट पूछा था, पूछ लिया कि किस गाँव में इसका जन्म हुआ था। जोनियावास, जोनिया खास, सोनियावास या फिर मोनियावास। तो इसका जन्म हुआ था जोनियावास गाँव में, जो कि रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में है। और रेवाड़ी कहाँ है? रेवाड़ी हरियाणा में है। SANTOSH YADAV scaled Mount Everest dash. SANTOSH YADAV ने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया, कितनी बार किया ये बताना है। वंस एक बार, थ्राइस तीन बार, ट्वाइस दो बार या फिर नन, इनमें से कोई नहीं। तो SANTOSH YADAV ने दो बार माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है, एक 1992 में और एक 1993 में, यानी कि उन्नीस सौ बानवे में और उन्नीस सौ तिरानवे में। The society of SANTOSH YADAV regarded the birth of a son as a dash. जो SANTOSH YADAV की सोसाइटी है वह लड़के के जन्म को कैसे रिगार्ड करती थी, कैसे इसको समझती थी? कर्स, एक अपमान, अभिशाप, ब्लेसिंग आशीर्वाद, गॉड भगवान की तरह मानती थी इसको, या फिर ऑल ऑफ these. तो SANTOSH YADAV की जो सोसाइटी थी उस समय की, उसमें किसी भी लड़के के जन्म को एक ब्लेसिंग समझा जाता था, आशीर्वाद समझा जाता था। हालाँकि ये बात थी कि जो लड़की का जन्म था उसको अभिशाप तो नहीं समझा जाता था, लेकिन उसको वेलकम भी नहीं किया जाता था। What was the profession of Santosh father? Santosh के फादर का प्रोफेशन क्या था ये बताना है। बिजनेस क्या था उसका। Her father was a teacher, teacher थे एक। Her father was a doctor, एक डॉक्टर थे। Her father was an affluent farmer, एक बहुत ही प्रभावी फार्मर थे। या फिर her father was an engineer, उसके फादर एक इंजीनियर थे। तो इसमें उसके फादर जमींदार थे, फार्मर थे, एक अफ्लुएंट, अ, फार्मर थे। तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, where did Santosh get her elementary education? अपनी जो एलिमेंट्री एजुकेशन है वह SANTOSH YADAV को कहाँ से मिली, कहाँ से प्राप्त की? In the local city school, local city school में, in the local village school, local village school में, इन जयपुर एट महारानी कॉलेज, या फिर नन ऑफ these. तो सिटी स्कूल में तो भेजने के खिलाफ थे उसके पेरेंट्स, लोकल विलेज स्कूल में उसे अपनी एलिमेंट्री एजुकेशन प्राप्त करनी पड़ी। महारानी कॉलेज में तो उसने आगे की पढ़ाई की थी, तो इसलिए आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। What pressure did her parents put on her? उसके पेरेंट्स ने उसके ऊपर क्या प्रेशर डाला? टू मैरी, शादी करने का, टू स्टडी, पढ़ने का, टू प्ले, खेलने का, टू गो टू दिल्ली, या फिर दिल्ली जाने का। तो उसके पेरेंट्स ने जब वह सिक्सटीन ईयर्स ओल्ड हो गई उसके ऊपर प्रेशर डाला कि वह शादी करे, टू मैरी, शादी करने का प्रेशर उसके ऊपर डाला गया। How did Santosh consider a marriage? SANTOSH YADAV जो है वो मैरिज को क्या समझती थी? M A double R I A G E, marriage को क्या समझती थी ये बताना है। Most important thing in her life, अपने जीवन की बहुत इंपॉर्टेंट चीज। The least important thing in her life, अपने जीवन में समझती थी इसको बहुत ही कम इंपॉर्टेंट है। The first preference in her life, अपने लाइफ की पहली प्रेफरेंस, या फिर नन ऑफ these. तो SANTOSH YADAV शादी को लीस्ट इंपॉर्टेंट थिंग समझती थी कि यह बहुत कम इंपॉर्टेंट चीज़ है, यह सबसे लास्ट में आनी चाहिए, तो यह लास्ट वाली चीज़ थी उसके लिए, इसको उसने ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं दी।
What did Santosh threaten to her parents? Santosh ने अपने पेरेंट्स को क्या धमकी दी? टू स्टडी पढ़ने की, टू प्ले खेलने की, नॉट टू मैरी शादी नहीं करने की, या टू किल हर सेल्फ अपने आप को मारने की। तो जब संतोष के पेरेंट्स ने उसके ऊपर शादी डालने का दबाव डाला तो उसने कहा कि मैं शादी नहीं करूंगी जब तक मैं नहीं पढ़ूंगी। तो नॉट टू मैरी शादी नहीं करने की उनको धमकी दी। Why did Santosh leave home? Santosh ने अपना घर क्यों छोड़ दिया? टू गेट मैरिड शादी करने के लिए, टू गेट एजुकेशन एजुकेशन प्राप्त करने के लिए दिल्ली में, टू अर्न मनी पैसा कमाने के लिए, या फिर ऑल ऑफ दीज या फिर ये सभी। तो उसको एजुकेशन चाहिए थी तो to get education in Delhi, क्योंकि जो आगे आगे की एजुकेशन थी वो दिल्ली इनके नज़दीक था तो दिल्ली में ही प्राप्त होनी थी, तो इसलिए इसने अपना घर छोड़ दिया। What was Santosh plan to make arrangement for her school fee? अपनी स्कूल की फीस को अरेंज करने के लिए संतोष की क्या प्लानिंग थी? To do part time job, part time job करना, टू बोरो मनी पैसा उधार लेना, टू स्टार्ट अ कंपनी एक कंपनी स्टार्ट करना, या to disclose her parents before others, या अपने पेरेंट्स की बात बताना कि वो मुझे फीस नहीं दे रहे हैं, दूसरों के आगे उनको डिस्क्लोज कर देना। तो उसने अपने पेरेंट्स को स्पष्ट बोल दिया था कि वह पढ़ाई जरूर करेगी और उसके लिए अपनी फीस अरेंज करेगी, और कैसे करेगी? To do part time job, वह पार्ट टाइम जॉब करेगी, क्योंकि उसके पेरेंट्स ने उसको फीस देने से मना कर दिया था। हालांकि बाद में उसके पेरेंट्स फीस देने के लिए एग्री हो गए थे। Where did Santosh enrol herself for mountaineering training? Mountaineering training के लिए, पर्वतारोहण की ट्रेनिंग के लिए SANTOSH YADAV ने अपना आप को कहाँ पे एनरोल कराया, कहाँ पे एडमिशन लिया? At Uttarkashi Indira Institute of Mountaineering, Uttarkashi में जो उत्तराखंड में है उसके इंदिरा इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग में, and at Uttarkashi Gandhi Institute, या फिर at Uttarkashi Nehru Institute of Mountaineering, या फिर महारानी कॉलेज जयपुर। तो महारानी कॉलेज जयपुर में तो उसने अपनी पढ़ाई स्टडी की थी, नॉर्मल स्टडी की थी, और माउंटेनियरिंग की ट्रेनिंग के लिए वह चली गई थी उत्तरकाशी में, जहाँ पर उसने नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग में अपना नाम लिखवा लिया था, अपने नाम को एनरोल करा लिया था। इसके बाद देखिए next question, where was Santosh studying? Santosh कहाँ पढ़ रही थी ये बताना है। Maharaja college Jaipur, Maharani college Jaipur, Maharani college Delhi, या फिर महापुर कॉलेज उत्तरकाशी। तो महारानी कॉलेज जयपुर में उसने दिल्ली के बाद अपनी पढ़ाई आगे जारी रखी थी, वहाँ पर उसने अपनी कॉलेज लेवल की स्टडी की। तो महारानी कॉलेज जयपुर ये आपका करेक्ट आंसर है।
Uttarkashi is in dash state. Uttarkashi किस स्टेट में है ये बताना है। पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, गुजरात। तो उत्तरकाशी उत्तराखंड स्टेट में है। उत्तराखंड का पहले नाम उत्तरांचल था और ये अलग बनने से पहले उत्तर प्रदेश का एक हिस्सा था, यानी कि पहले उत्तराखंड उत्तर प्रदेश में ही था, बाद में इसे अलग कर दिया गया। पहले उत्तरांचल नाम रखा गया और फिर बदल करके उत्तराखंड कर दिया गया। तो Uttarkashi is in Uttarakhand state. What is the meaning of Santosh? Santosh Yadav का नाम संतोष था, तो संतोष का क्या मतलब है ये बताना है। क्या अर्थ है? हैप्पीनेस, खुशी, कंटेंटमेंट, संतुष्टि, फ्रेंडशिप या कल्चर। तो संतोष मीनिंग चैप्टर में भी आपके दिया हुआ है, इसका मतलब है कंटेंटमेंट। कंटेंटमेंट संतोष होना, संतुष्टि होना। लेकिन जो SANTOSH YADAV थी वह अपने लाइफ से संतुष्ट नहीं थी, वह आगे बढ़ना चाहती थी। Santosh preferred to wear dash. Santosh ने क्या प्रेफर किया कि क्या पहनेगी वह? Sari, shorts, traditional Indian dress, none of these. तो ट्रेडिशनल इंडियन ड्रेस को तो वह लाइक ही नहीं करती थी, साड़ी पहननी पहननी नहीं थी उसने। तो शुरू में क्या प्रेफर किया उसने? शॉर्ट्स। हालाँकि बाद में अपने जीवन में उसने साड़ी भी पहनी, ये बात अलग है, लेकिन बचपन में उसने शॉर्ट्स को पहनना प्रेफर किया, वह शॉर्ट्स पहनती थी। इसके बाद Indian government honoured Santosh with a dash. भारतीय जो सरकार है भारत की, उसने SANTOSH YADAV को कैसे सम्मान दिया? अर्जुन अवार्ड दे करके, पद्मश्री, पद्म भूषण या फिर भारत रत्न। तो भारत सरकार ने उसको पद्मश्री दिया, पद्मश्री अवार्ड दे करके सम्मानित किया। और ये पद्मश्री अवार्ड उसको मिला 2000, सन 2000 में। When did SANTOSH YADAV scale the Mount Everest for the first time? सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पे जब SANTOSH YADAV गई, उस पर फतेह की, तो कब की ये बताना है। 1990 में, 1991, 1992, 1993। तो 1990 और 1991 तो है नहीं, तो 1992 में मई का महीना था, 1992 में उसने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया। 1993 में वह सेकंड टाइम माउंट एवरेस्ट पे चढ़ी थी। When did SANTOSH YADAV scale the Mount Everest for the second time? Second time उसने माउंट एवरेस्ट को कब स्केल किया था ये बताना है। इन 1991, 1992, 1993, 1994। तो 1992 में तो पहली बार माउंट एवरेस्ट पे गई थी, 1993 में वह सेकंड टाइम माउंट एवरेस्ट पे गई थी।
From where did Santosh do her graduation? अपनी ग्रेजुएशन कहाँ से की इसने? रेवाड़ी से। रेवाड़ी के स्कूल में तो उसने अपनी एलिमेंट्री एजुकेशन पूरी की थी। दिल्ली, दिल्ली से हाई स्कूल की एजुकेशन पूरी की थी, लेकिन ग्रेजुएशन पूछी है जयपुर या फिर उत्तराखंड, तो उसने जयपुर से अपनी ग्रेजुएशन की स्टडी पूरी की थी। उत्तराखंड में तो वह माउंटेनियरिंग की ट्रेनिंग लेने गई थी। हालाँकि चारों ही प्लेस SANTOSH YADAV के एजुकेशन से रिलेटेड है, लेकिन यहाँ पर पर्वतारोहण की ट्रेनिंग ली, यहाँ पर उसने अपनी हाई स्कूल की एजुकेशन पूरी की, यहाँ पर एलिमेंट्री एजुकेशन और जयपुर में की अपनी graduation. What request did the unborn child's mother make to the holy man? जो रिक्वेस्ट की थी होली मैन से अनबोर्न चाइल्ड की मदर की, वो क्या रिक्वेस्ट थी? Blessing for a son, blessing for a daughter, blessing for money या फिर ब्लेसिंग फॉर गुड हेल्थ। यहाँ पर उसकी जो ग्रैंड मदर थी वो वहाँ पर उसने उस व्यक्ति को बोला था, तो आप यहाँ पर ग्रैंड मदर भी आ जाए तब भी आपने यही आंसर देना है कि what request did the unborn child's grandmother make the holy man, या मदर आ जाए तब भी यही, क्योंकि वे दोनों वहीं थी। तो उन्होंने कहा था कि उनको आशीर्वाद मिलना चाहिए ब्लेसिंग फॉर अ डॉटर, क्योंकि पाँच लड़के इनके यहाँ पहले ही थे, तो उन्होंने, अ, लड़के के आशीर्वाद को डिनाई कर दिया, क्योंकि पहले तो होली मैन ने उनको एक लड़का होने का ही आशीर्वाद दिया था। अ, बाद में इसकी ग्रैंड मदर वहीं पे खड़ी थी, इसने कहा कि हमें लड़का नहीं चाहिए, हमें ब्लेसिंग्स फॉर अ डॉटर, एक लड़की का आशीर्वाद चाहिए। तब होली मैन ने उनको आशीर्वाद दे दिया था। तो ग्रैंड मदर या मदर कुछ भी आ जाए आपके कंफ्यूज नहीं होना है, ब्लेसिंग फॉर अ डॉटर आपने लिखना है। How much garbage did Santosh bring down from the Himalayas? Himalayas यानी कि हिमालय पर्वत से कितना गार्बेज, कितना कूड़ा करकट लेकर के, अ, SANTOSH YADAV आई थी, क्योंकि यह एक पर्यावरण प्रेमी थी। तो 200 किलो, 400 किलो, 500 किलो या 800 किलो, तो वह लेकर के आई थी 500 किलोग्राम गार्बेज। कहाँ से? From the Himalayas. Whom did Santosh give save sorry save by sharing her oxygen? तो SANTOSH YADAV ने अपनी ऑक्सीजन शेयर करके किसको सेव किया था? Whom did Santosh save by sharing her oxygen? Rohan Singh, Sohan Singh, Mohan Singh या फिर नन ऑफ दीज। तो मोहन सिंह एक क्लाइंबर था, और उसके पास ऑक्सीजन की कमी हो गई थी। तब SANTOSH YADAV ने अपनी ऑक्सीजन शेयर करके उसके लाइफ को सेव किया था, उसको बचाया था। How did Santosh feel after reaching the top of the world? World के टॉप पे पहुँचने के बाद, यानी कि माउंट एवरेस्ट पर पहुँचने के बाद SANTOSH YADAV ने कैसा फील किया? सैड, उदास, टायर्ड, थका हुआ, a spiritual and proud moment, या फिर अनकंफर्टेबल। तो SANTOSH YADAV ने अपने शब्दों में बयान किया है कि वहाँ पर उसे एक स्पिरिचुअल मोमेंट लगा, एक प्राउड मोमेंट लगा, जब वह वर्ल्ड के टॉप पे यानी कि माउंट एवरेस्ट के टॉप पे पहुँची। Who told the holy man that they did not want a son? किसने कहा होली मैन को कि वे एक बेटा नहीं चाहते? The mother of Santosh, Santosh की मदर ने। The mother of a villager, गाँव के किसी व्यक्ति या महिला की मदर ने। The grandmother of SANTOSH YADAV, SANTOSH YADAV की ग्रैंड मदर ने। या फिर the father of SANTOSH YADAV, SANTOSH YADAV के फादर ने। तो grandmother of SANTOSH YADAV, जैसे कि हमने पीछे एक क्वेश्चन किया था, उसमें अगर मदर आ जाए या ग्रैंड मदर आ जाए तो ग्रैंड मदर वैसे सही रहेगा। ग्रैंड मदर जो SANTOSH YADAV की थी उसने कहा था कि उन्हें एक बेटा नहीं चाहिए, उनको बेटी चाहिए। तो आपने grandmother of SANTOSH YADAV को करेक्ट आंसर बताना है। What happened when Santosh scaled the Mount Everest for the first time? जब फर्स्ट टाइम माउंट एवरेस्ट को स्केल किया तो क्या हुआ? शी बिकेम सैड, वह उदास हो गई। She became the youngest woman to achieve the feat, इस उपलब्धि को प्राप्त करने वाली वह सबसे कम उम्र की महिला बन गई। शी बिकेम इल, वह बीमार हो गई। या फिर नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। She became the youngest woman to achieve the feat. Why did senior climbers praise Santosh? Senior climbers जो थे वो संतोष को प्रेज क्यों करते थे? फॉर हर क्लाइंबिंग स्किल्स, उसकी क्लाइंबिंग स्किल्स के लिए। For her mental and physical fitness, mental और फिजिकल फिटनेस के कारण। For her concern for others, वह दूसरों के बारे में बहुत चिंता करती थी इसके बारे में। या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। All of the above. SANTOSH YADAV के सीनियर इससे बहुत प्रभावित थे, इससे इसकी बहुत प्रेज करते थे क्योंकि इसकी स्किल्स बहुत अच्छी थी, मेंटल और फिजिकल रूप से फिट, फिट थी ये, और दूसरों के बारे में चिंता भी करती थी। तो ऑल ऑफ द अबव आपका करेक्ट आंसर है। At the top of the Mount Everest the feeling is dash.
माउंट एवरेस्ट के टॉप पर इसकी जो फीलिंग थी वो कैसी थी? कंफर्टेबल थी, इनडिस्क्राइबेबल थी, एक्सप्लेनेबल थी या नन ऑफ these. तो SANTOSH YADAV खुद कहती है कि वहाँ की जो फीलिंग थी at the top of the Mount Everest वो इनडिस्क्राइबेबल थी, यानी कि उसको डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता, वो इतनी ज़्यादा थी, यानी कि उसको शब्दों में व्यक्त नहीं किया जा सकता। SANTOSH YADAV decided to choose a dash. SANTOSH YADAV ने क्या डिसाइड किया था? डिफिकल्ट वे चूज करने का, correct and rational path, smooth path या फिर ट्रेडिशनल पाथ। तो SANTOSH YADAV ट्रेडिशनल पाथ के तो खिलाफ थी, हार्ड वर्किंग थी, तो स्मूथ पाथ तो बनता ही नहीं है। करेक्ट और रैशनल पाथ, उसने कहा था कि यदि वह करेक्ट और रैशनल पाथ रास्ता चुनती है तो उसे किसी को फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सभी को चेंज होना पड़ेगा, वह चेंज नहीं होगी। At which age most of the girls in Santosh village get married? भाई किस उम्र में SANTOSH YADAV के गांव की लड़कियों की शादी हो जाती थी? फिफ्टीन, सेवनटीन, फोर्टीन, सिक्सटीन। तो सोलह साल की उम्र में, क्योंकि SANTOSH YADAV के ऊपर भी प्रेशर डाला था कि वह, अ, शादी कर ले जब वह सोलह वर्ष की हो गई थी। तो सोलह साल की उम्र में SANTOSH YADAV की अधिकतर लड़कियों की, SANTOSH YADAV के गांव की अधिकतर लड़कियों की शादियां हो जाती थी। Dash was the first woman of the world to climb Mount Everest twice. कौन दुनिया की सबसे पहली महिला बन गई जो माउंट एवरेस्ट को दो बार फतेह करने वाली बनी? संतोष कुमार, कल्पना चावला, मारिया शारापोवा या फिर हिमा दास। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सबसे पहले बनी। तो संतोष कुमार भी नहीं है, कल्पना चावला भी नहीं है, मारिया शारापोवा भी नहीं है, हिमा दास भी नहीं है, तो कौन है? वो है SANTOSH YADAV। तो आप, अ, SANTOSH YADAV लिख लीजिए, SANTOSH YADAV, ये आपका करेक्ट आंसर है। इसमें ये ऑप्शन नहीं है तो इस ऑप्शन को आप यहाँ पर ऐड कर लीजिए कि SANTOSH YADAV was the first woman of the world to climb Mount Everest twice. इसके बाद लास्ट क्वेश्चन, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा और रेड बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। SANTOSH joined dash to scale the Mount Everest second time. Second time जब माउंट एवरेस्ट को स्केल किया तो उसने किसको ज्वाइन किया? Indo Chinese women's expedition, Indo Chinese women expedition को, Indo Nepalese women's expedition, Chinese Nepalese expedition या फिर इंडो भूटान वुमेन्स एक्सपेडिशन। तो इंडो नेपलीज वुमेन्स एक्सपेडिशन को SANTOSH YADAV ने जब दूसरी बार माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई की थी उसको ज्वाइन किया था, क्योंकि इन्होंने इसको इनवाइट किया था। और तब 1993 में इसने सेकंड टाइम माउंट एवरेस्ट को फतेह कर लिया था। आई होप आपको सभी MCQs समझ में आ गए होंगे। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, have a nice time.